ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮਸਤੇ, ਆਦਾਬ। ਕਿਵੇਂ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਸਾਰੇ ਠੀਕ ਹੋਵੋਗੇ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਹੋਵੋਗੇ। दोस्तों अभी इटली में रुके हुए हैं, ये देखिए सामने टनल है। तो दोस्तों आज हम बात करते हैं रोमानिया के बारे में। जी हाँ दोस्तों, रोमानिया एक ऐसा देश है जो यूरोपियन यूनियन में तो था, Schengen में नहीं था। अब यूरोपियन और Schengen में क्या फ़र्क होता है? जितनी भी Schengen कंट्री हैं सत्ताईस, उसमें दो देश और जुड़ गए हैं अभी, Bulgeria और Romania. जितनी भी Schengen कंट्री हैं, अगर आप किसी भी एक कंट्री का वीज़ा लेते हो तो आप बाकी सारी Schengen कंट्री में घूम सकते हो, हवाई यात्रा कर सकते हो, पानी के ज़रिए यात्रा कर सकते हो और बाई रोड भी यात्रा कर सकते हो। आपको बॉर्डर पे कोई चेकिंग नहीं होगी, कोई पूछताछ नहीं होगी। जैसे जितने भी इंटरनेशनल Europe truck driver हैं, वो अगर किसी एक देश से दूसरे देश जाते हैं तो उनको किसी भी चेकिंग की ज़रूरत नहीं होती। अब देखो जैसे मैं हूँ, मैं latvia आया हूँ, latvia एक Schengen कंट्री है। हम जितनी भी Schengen कंट्री हैं सभी कंट्री में ट्रकिंग करते हैं, एक देश से दूसरे देश जाते हैं, कोई स्पेशल हमारी चेकिंग नहीं होती, ना ही कोई हमारे पासपोर्ट पे इमिग्रेशन की स्टैंप लगती है। आपके पास एक Schengen कंट्री का वीज़ा है, आप कहीं भी जा सकते हो। अब बात फिर घुमा फिरा के आती है रोमानिया पर। Romania Bulgeria अभी नए नए जो है Schengen कंट्री में आए हैं। रोमानिया के लिए जो Schengen कंट्री ने बॉर्डर खोले हैं वो या तो एयर के थ्रू खोले हैं या फिर पानी के रास्ते खोले हैं। यानी आप हवाई जहाज़ की यात्रा से आ सकते हो, आपकी कोई चेकिंग नहीं होगी, ठीक है ना, या फिर आप पानी के रास्ते से आ सकते हो। बाय रोड अभी आप नहीं आ सकते, ठीक है ना। एक्चुअल में क्या होता है कि जब भी कोई कंट्री Schengen में आती है, जैसे आपने पहले सुना होगा कि क्रोएशिया को इन्होंने Schengen में लिया, अभी इन दोनों कंट्री को ले लिया है। ये बहुत टाइम से जो है जद्दोजहद कर रहे थे Schengen में आने के लिए, लेकिन जो ऑस्ट्रिया है अड़चन अड़ा रहा था और अभी भी ऑस्ट्रेलिया ने जो है इनको परमिशन नहीं दी है। क्योंकि होता क्या है कि जितनी भी Schengen कंट्री होती है उनसे पूछा जाता है कि भैया इस कंट्री को हम Schengen में लेना चाहते हैं, क्या आप इससे सहमत हैं? सब, सभी Schengen कंट्रियों ने अपनी सहमति दी है, लेकिन ऑस्ट्रिया ने अभी तक सहमति नहीं दी। ऑस्ट्रिया कह रहा है कि भैया रोमानिया में बहुत सारे ऐसे इलीगल इमिग्रेंट्स हैं जो कि जैसे ही बॉर्डर खुलेंगे वो सब यूरोप में आ जाएंगे, ऑस्ट्रिया में आ जाएंगे। मेन बात यह है कि जितने भी लोग अप्लाई करना चाहते हैं Bulgeria Romania अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन खासकर Truck driver को मैं ये कहता हूँ कि अभी आप थोड़ा सा रुकें जब तक कि ये ज़मीनी रास्ता नहीं खुलता है, क्योंकि जब तक ज़मीनी रास्ता नहीं खुलेगा आप एज अ ट्रकर आओगे तो आप Bulgeria या Romania में ही आपको ट्रक चलाना पड़ेगा, आप इधर एंटर नहीं कर सकते हो अदर Schengen कंट्री में। बहुत सारे लोग कहते हैं कि मेरे को जर्मनी में आना है, मेरे को पुर्तगाल में आना है, वहाँ पेपर जल्दी बन जाते हैं, इस तरीके की कुछ बातें होती हैं। भाई मैं ये कहता हूँ कि आपकी प्रोफाइल फ़िलहाल Driver के लिए या किसी भी और प्रोफेशन में जिस भी यूरोपियन कंट्री के लिए मैच होती है, आप वहाँ पर आएँ, चाहे वो छोटी कंट्री है चाहे बड़ी कंट्री है। जब आप वहाँ पर आएंगे आपके जो डॉक्यूमेंट सब तैयार हो जाएंगे बहुत ही आसानी से। उसके बाद आप किसी भी बड़ी यूरोपियन कंट्री में या Schengen कंट्री में मूव हो सकते हो। तो सबसे पहले जो भी बंदा इंडिया है gulf में है, उसको पहले एक गेटवे बनाना होता है कि किसी तरीके से Schengen कंट्री में एंटर करे। तो आप पहले एंटर करें, व्हाटएवर कोई सी भी कंट्री में आप एंटर करें, उसके बाद डॉक्यूमेंट बनाएं, लीगल तरीके से पूरा प्रोसेस कराएं, लीगल एंट्री करें। लीगल एंट्री के बाद लीगल डॉक्यूमेंट बनाने के बाद आप अपने एक्सपीरियंस या थोड़े टाइम के बाद किसी भी इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग कंट्री में मूव हो सकते हो, जैसे जर्मनी, फ्रांस, ऑस्ट्रिया, नॉर्वे, जिधर भी आप जाना चाहते हैं आप मूव हो सकते हैं। भाई बहुत सारे लोग कह रहे थे गुरजीत भाई आप इस तरीके की कोई video नहीं बनाते। तो ये video जो है रिक्वेस्ट के ऊपर बनाई गई है अपने Driver भाइयों के लिए कि भैया अभी आप अप्लाई ना करें, क्योंकि अभी ज़मीनी रास्ते नहीं खुले हैं, कोई फ़ायदा नहीं है आने का। ज़मीनी रास्ते खुल जाएंगे, सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा, उसके बाद आप Bulgeria Romania में अप्लाई करके उसके बाद वहाँ लीगली डॉक्यूमेंट बनाने के बाद आप किसी भी Schengen बड़ी कंट्री में ट्रांसफ़र हो सकते हो, ठीक है ना। और बहुत सारे लोग मेरे को क्लिप भी भेजते हैं और बताते भी हैं गुरजीत भाई ये नए यूट्यूबर आपके बारे में ऐसा कह रहे हैं वैसा कह रहे हैं। तो भाई कहने तो उनको हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है ना। हमारे जो कंटेंट है बिल्कुल जेन्युइन कंटेंट है, मेरा जो ब्लॉग है बिल्कुल जेन्युइन कंटेंट है, जो एक रियल लाइफ में होता है। मैं किसी की तरह कोई फेक जो लाइफस्टाइल ब्लॉग आप मेरे देख लीजिए, किसी तरीके की कोई फेक इन्फॉर्मेशन नहीं होती है। जो रियलिटी है भाई वही मेरे ब्लॉग्स में दिखाई जाती है। आप लोग समझदार हो, आप लोगों को सब कुछ मालूम है। तो आप ऐसी टेंशन मत लें कि कोई मेरे बारे में क्या बोल रहा है, भाई छोड़ो उसको। अगर हम ये सब चीज़ें देखने लग जाएंगे तो फिर हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। और यही मैं आप लोगों के लिए बोलता हूँ, आप पहले खुद नॉलेज लें, थोड़ा सा घूमे फिरें, मार्केट में जाएं, नॉलेज लेने के बाद आप अप्लाई करें, लोगों की बातों में ना आएं। लोग तो बहुत सारी बातें करेंगे, आपका फ्यूचर अपना है, आपने खुद से आगे बढ़ना है। जब आप आगे बढ़ जाओगे, किसी मुकाम पे पहुंचोगे, तो वही लोग जो आपको तरह-तरह की सलाह देते हैं वही आपसे सलाह लेने के लिए आएंगे कि आपने ये काम कैसे किया है। तो दोस्तों मेरा मकसद ये रहता है कि आपको सब कुछ जेन्युइन दिखाने का, चाहे मेरा ब्लॉग हो या कोई भी इन्फॉर्मेटिव नॉलेज मैं आपको देता हूँ ट्रकिंग से रिलेटेड। और आज भी मैंने आपको बताया, क्योंकि बहुत सारे लोगों के मैसेज आ रहे थे गुरजीत भाई Bulgeria Romania जो है वो Schengen में आ गया, क्या हम ट्रकिंग में आ जाएं? तो अभी वेट कीजिए भाई साहब, जब तक ज़मीनी रास्ते नहीं खुलते, नॉर्मल नहीं हो जाता। क्योंकि Bulgeria Romania की बात करें, अभी जो Salary है ट्रकिंग का, एक तो काम बहुत कम है, Salary बहुत कम है, लेकिन अभी वो Schengen में आ गया है। आने वाले समय में जब इंटरनेशनली काम खुलेगा ट्रकिंग का वहाँ पर, तो Salary भी आपकी ठीक ठाक हो जाएगी वहाँ पे, और तब आपको अप्लाई करने का फ़ायदा भी होगा। और जो इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग कंट्री है या जिसपे पहले से बहुत ज़्यादा इंडियन आ चुके हैं, Lithuania, Poland, जहाँ पे उन्होंने धीरे धीरे प्रोसेस जो है हार्ड कर दिया है कोड 95 का लाइसेंस का, उससे अच्छा हुआ कि आप वहाँ पर उसको गेटवे बनाएं अपना एंटर होने का Schengen कंट्री में, और वहाँ पर जेन्युइनली लीगली डॉक्यूमेंट बनाएं, और डॉक्यूमेंट बनाने के बाद आगे किसी अच्छी कंट्री में मूव हो जाए।
क्योंकि जब एक बार आप यहाँ पर आ जाओगे, आने के बाद सौ रास्ते खुल जाते हैं। अभी हमको गेटवे चाहिए। अगर हम पहले ये सोचेंगे यार मुझे जर्मनी नॉर्वे जाना है तो भाई बहुत मुश्किल बात है। और जो बंदे लोकल काम कर रहे हैं उनका सर्वाइव हो रहा है इसीलिए कर रहे हैं। अगर मैं चाहूँ कि मैं लोकल काम करूँ या कुछ करूँ तो भाई मैं सर्वाइव नहीं कर पाता। इंटरनेशनल Truck driver की Salary से लोकल Truck driver की Salary लगभग आधी के बराबर ही होती है, 75% भी हो सकती है। लेकिन मोटी मोटी जो मैं देखता हूँ, हमारी कंपनी से भी बहुत लोग लोकल काम में जाना चाहते हैं लेकिन मिलता नहीं है। जिनको मिला है उनकी Salary कितनी है, हमारे से भी आधी है। उसका कोई फ़ायदा नहीं है, खर्चे उतने ही हैं, यहाँ पे रहना खाना पीना उतना ही है, ऊपर से लोकल वाले को जो है रूम पे रहने का रेंट भी अलग से देना पड़ता है। तो भाई इनिशियल फेज में जब भी आप as a truck driver new आते हो, अपने आप को स्टेबल करने के लिए हमें कम से कम खर्चे चाहिए, इनकम ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए, ताकि हम जो अपनी इनकम को सेव कर पाएँ और या फिर जो हमारे सपने हैं या हमारी ज़रूरतें हैं या फिर जिसलिए हम यहाँ पर आए हैं उस चीज़ को, उस सपने को हम पूरा कर पाएँ। तो गाइस मेरे हिसाब से जो मैंने इन्फॉर्मेशन देनी थी मोटी मोटी, क्योंकि मुझे कोई इतिहास नहीं बताना है, क्योंकि Romania Bulgeria के ऊपर बहुत सारी वीडियो पहले ही बन चुकी है। अगर आपको वहाँ की इकोनॉमी कितनी है, ये कितनी है, अगर इस तरीके की टेक्निकल वो चाहिए तो आप वो सब वीडियो देख सकते हैं। मैंने सिर्फ अपने व्यूवर्स को एक गाइडेंस देनी थी कि भैया आपको यहाँ पे आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए या कब आना चाहिए, उसके बारे में एक मोटा मोटा बताया था। क्योंकि Bulgeria Romania दोनों Schengen में आ गए हैं, लेकिन अभी इसको अपनी इकोनॉमी डेवलप करने में बहुत टाइम लग सकता है, वो कितना भी टाइम होगा। तो अभी जितने हमारे Truck driver भाई हैं अभी इस पे कंसंट्रेट ना करें, अभी किसी और ऑप्शन पे जाएं। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही। अगर यार वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को यार शेयर किया करो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास, कि जिसके पास इन्फॉर्मेशन नहीं है उसके पास इन्फॉर्मेशन पहुंच पाए। और दूसरी बात मैं आपको ये बताऊं कि बहुत सारे लोग यार वीडियो तो देख लेते हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लें यार, तुम्हारे भाई का हौसला बढ़ता है, सब्सक्राइबर बढ़ेंगे भाई तभी हमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन निकालना पड़ता है। क्योंकि मैं बात करूँ ट्रकिंग में बिल्कुल भी टाइम नहीं होता है यूट्यूब वीडियो बनाने के लिए, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ। मेरी कोशिश होती है कि सही कंटेंट के ऊपर वीडियो बनाऊँ। मेरा मकसद ये नहीं होता कि मैं अच्छी अच्छी वीडियो बनाऊं और इस तरीके का स्टैंडर्ड दिखाऊं कि आपके मन में लालच हो और आप सोचें कि वहाँ पर काम बहुत आसान है और बहुत आसानी से मैं वहाँ सक्सेस हो जाऊंगा। दोस्तों मेरा मकसद ये रहता है कि पर्दे के पीछे किस तरीके की स्ट्रगल होती है वो सब आपको दिखाना और किस तरीके की लाइफ होती है इनिशियल में, क्योंकि मैं भी मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूँ। अधिकतर विदेश वही आना चाहता है अपने देश को छोड़ के, अपने परिवार को छोड़ के, जो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता है और जिसकी जरूरतें ज़्यादा हो, सपने बड़े हों। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही, मिलता है एक अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में या किसी अगले ब्लॉग में। Till then bye bye. Channel को सब्सक्राइब कर लें भाई, बेल आइकन दबा लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल then bye bye, रब राखा।